हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? जैसा कि आप सब जानते हैं, UGC-NET की 2020 की परीक्षा होने वाली है। ये जून में होनी थी, लेकिन कोविड 19 के चलते इसे कैंसिल कर दिया गया है। क्या आप जानना चाहते हैं ये UGC-NET है क्या? क्या आप यूनिवर्सिटी में या कॉलेज में प्रोफेसर बनना चाहते हैं? क्या आप प्रोफेसर बन के समाज की सेवा करना चाहते हैं और अपने भविष्य को नई ऊंचाइयों पर लेना चाह लाना चाहते हैं? तो आइए जानते हैं क्या है UGC-NET. लेकिन इससे पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए Shreeja Educators को। इसी से रिलेटेड अन्य वीडियोस देखने के लिए सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए Shreeja Educators को। क्या है UGC-NET? UGC-NET ये राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा है। यह भारत में एक राष्ट्रीय पात्रता प्रवेश परीक्षा है। ये स्नातकोत्तर प्रतियोगियों के लिए विश्वविद्यालयों में प्रोफेसर बनने हेतु जरूरी परीक्षा होती है। इसका आयोजन हर छठे महीने विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के द्वारा किया जाता है। आपको पता ही होगा कि वर्ष 2009 के निर्देशों के तहत यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने कॉलेज में प्रोफेसर बनने के लिए इस परीक्षा को ज़रूरी कर दिया है। पहले यह परीक्षा नहीं ली जाती थी, लेकिन साल 1989-90 में इसे कंपलसरी कर दिया गया। UGC-NET जो है साल में दो बार लिया जाता है। जो जून 2020 का एग्ज़ाम था ये 15 जून और 20 जून के बीच में होना था, लेकिन दोस्तों आपको पता है कोविड 19 के चलते कोरोना का कहर सब जगह भरपाया हुआ है, जिसके कारण यूनिवर्सिटी ने इसे पोस्टपोन कर दिया गया है। जेआरएफ अवार्ड लेटर्स या नेट सर्टिफिकेट जो कैंडिडेट्स के हैं वो उन्हीं को मिलते हैं जो इस परीक्षा को क्लियर कर लेते हैं। उन्हें ये एक Eligibility मिल जाती है कि वो जो है कॉलेज के अंदर प्रोफेसर के रूप में कार्य कर सकते हैं। UGC-NET जो है एक नेशनल लेवल एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाता है, जिनके द्वारा उन कैंडिडेट्स को चुना जाता है जिनका स्कोर हाई रहता है इस परीक्षा में और वो असिस्टेंट प्रोफेसर या जूनियर रिसर्च फेलोशिप के लिए क्वालिफाई कर जाते हैं। यह एग्ज़ाम जो है पहले सीबीएसई या UGC-NET के द्वारा लिया जाता था, लेकिन अब इसके लिए एक नई एजेंसी एनटीए जो है उसे रेगुलेट कर दिया गया है और एनटीए ही जो है अब इस परीक्षा को रेगुलेट करवाती है। ये परीक्षा शुरू हुई थी दोस्तों 1999, 1989-90 में। अगर आप NET की परीक्षा देते हैं तो वह आपकी ज़िंदगी भर के लिए मान्य होगी, लेकिन अगर आप जेआरएफ क्लियर करते हैं, जूनियर रिसर्च फेलोशिप, जिसके तहत आपको अगर आप पीएचडी में एनरोल होते हैं तो आपको हर महीने इकतीस हज़ार से तैंतीस हज़ार रुपये मिलते हैं, ताकि आप अपनी पढ़ाई कर सकें, अपनी किताबें खरीद सकें, अपना रिसर्च वर्क पूरा कर सकें। जेआरएफ के लिए दोस्तों आप सिर्फ तीन साल के लिए ही वैलिडिटी होती है, तीन साल के बाद इसे आपको दोबारा से करना पड़ता है। बहुत से कैंडिडेट इसमें भाग लेते हैं, लेकिन उनमें से कुछ ही जो है इसे क्वालिफाई कर पाते हैं। जेआरएफ क्वालिफाई करने की जो परसेंटेज है 2018 में 6% थी। इसके लिए एज पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप NET किसी भी उम्र में दे सकते हैं और पूरी ज़िंदगी के लिए ये वैध होता है। लेकिन जेआरएफ के लिए इसमें कुछ रिस्ट्रिक्शन है। इसकी भाषा बाइलिंगुअल होती है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में होता है। इसके लिए जो शुल्क है एक हज़ार रुपये जनरल कैटेगरी वालों के लिए, ओबीसी और इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास के लिए पाँच सौ रुपये और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए दो सौ पचास रुपये रखा गया है। आप जो है इसके 2020 में आप इसके लिए अप्लाई, मार्च में इसके एग्ज़ाम फॉर्म निकले थे दोस्तों, आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक शानदार भविष्य जो है आपके लिए इंतज़ार कर रहा है। इसके लिए हम आपको बता दें कि इसके क्या-क्या हाइलाइट्स हैं। UGC-NET 2020 जो है ये University Grants Commission National Eligibility Test कहलाता है। इसे जैसे कि अभी आपको बताया दोस्तों, कौन इसे ऑर्गेनाइज करती है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। ये नेशनल लेवल पे होता है और लगभग काफ़ी सारे सेंटर्स पर इसका एग्ज़ाम लिया जाता है। थ्रू आउट द इंडिया इसका एग्ज़ाम लिया जाता है। पहले यह एग्ज़ाम जो है मैनुअल लिया जाता था, लेकिन अब ये ऑनलाइन लिया जाता है। एग्ज़ाम की टाइमिंग दोस्तों 180 मिनट्स हैं। इसमें दो पेपर होते हैं। फर्स्ट पेपर सभी के लिए समान होता है और सेकंड पेपर जो है ये आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड होता है। फर्स्ट पेपर में दोस्तों 50 क्वेश्चंस होते हैं 100 मार्क्स के, 2 मार्क्स फॉर ईच क्वेश्चन। और सब्जेक्ट रिलेटेड जो पेपर होता है वो दोस्तों 100 क्वेश्चंस का होता है, 2 मार्क्स फॉर ईच सब्जेक्ट, इसीलिए ये 200 मार्क्स का होता है। हम्म।
एग्ज़ाम का पर्पज़ क्या है? इस एग्ज़ाम का पर्पज़ दोस्तों आपके लिए एक भविष्य कैरियर की शुरुआत है। आप क्वालिफाई कर जाते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए, चाहे वह कोई कॉलेज हो, चाहे वह कोई यूनिवर्सिटी हो। आप अपनी पीएचडी भी कर सकते हैं जूनियर रिसर्च फेलोशिप को क्लियर करके। 2019 में जो रजिस्टर्ड कैंडिडेट थे, यानी जिन्होंने फॉर्म भरा था दोस्तों, दस लाख चौंतीस हज़ार आठ सौ बहत्तर विद्यार्थियों ने इसके लिए फॉर्म भरा था, लेकिन उनमें से टेस्ट बच्चों दिया था सात लाख तिरानवे हज़ार आठ सौ तेरह कैंडिडेट्स ने। आपके लिए एग्ज़ाम का हेल्प डेस्क डेस्क नंबर है zero one two zero six eight nine five two double zero और ऑफिशियल वेबसाइट जहां से आप पूरी डिटेल ले सकते हैं U G C net dot N T A dot nic dot in. आप जो है प्रोफेसर बन के अपनी लाइफ में को एक ऊंचे मुकाम पर ले जा सकते हैं। आप एक समाज सेवी बन सकते हैं, क्योंकि आपको पता है टीचिंग का प्रोफेशन जो है सोशल प्रोफेशन है। बच्चे जो है समाज की नींव होते हैं और बच्चों को एक अच्छी एजुकेशन देना, एक अच्छा कैरियर देना, ये एक शिक्षक के ऊपर निर्भर करता है। आइए दोस्तों अब जान लेते हैं इसके लिए क्या-क्या QUALIFICATION है। 2020 के लिए दोस्तों इसकी QUALIFICATION है आपके जो है 55% मार्क्स होने चाहिए पोस्ट ग्रेजुएशन में। ग्रेजुएशन में आपके 50% मार्क्स होने चाहिए। जिस सब्जेक्ट में आप नेट क्वालिफाई करना चाहते हैं उसमें आपके 55% मार्क्स होने चाहिए। अगर आप जेआरएफ क्लियर करना चाहते हैं तो जेआरएफ के लिए आपकी उम्र 30 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, लेकिन नेट आप किसी भी उम्र में दे सकते हैं, उसके लिए कोई एज रिस्ट्रिक्शन नहीं है। 5% एजुकेशनल QUALIFICATION जो है उसकी Relaxation कुछ लोगों को दी गई है, जो रिजर्व कैटेगरी हैं उनको जो है ये Relaxation दी गई है। रिजर्व कैटेगरी आपको पता है फीमेल कैंडिडेट हैं जो सेपरेटेड हैं या अनमैरिड हैं या जो फिज़िकली हैंडीकैप्ड हैं, एस सी बी सी हैं, तो उन सबको 5 साल की छूट दी गई है। जिन्होंने फर्स्ट जून 2002 से पहले सेट क्लियर कर लिया है, सेट यानी स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट, उनके लिए UGC-NET एग्ज़ाम जो है एग्जाम्प्ट किया गया है, यानी दोस्तों उन्हें ये देने की ज़रूरत नहीं है। UGC-NET जो है उन लोगों के लिए भी पाँच परसेंट की छूट दी गई है जिन्होंने पीएचडी सितंबर उन्नीस उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले कर ली है, वो भी 50% मार्क्स के साथ जो है एग्ज़ाम दे सकते हैं UGC-NET अगर वो क्लियर करना चाहते हैं।
जो बच्चे अपने पोस्ट ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में हैं और वो वो भी अप्लाई कर सकते हैं नेट के लिए, लेकिन अगर उनका एग्ज़ाम क्लियर हो जाता है तो उनको अपना जो पीजी डिग्री है with in two years complete करनी होगी और विद फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स। जो Eligibility CRITERIA है दोस्तों वो तो उन्हें पूरा करना पड़ेगा ही। एक भविष्य अगर आपको बनाना है, एक अच्छा भविष्य बनाना है, तो उसके लिए आपको जो है इसकी तैयारी करनी पड़ेगी। UGC NET eligibility 2020 age criteria, जैसा कि अभी आपको बताया है किसके लिए आपकी जो है एज कितनी है, थर्टी इयर्स। एज Relaxation किसको दी गई है, फाइव इयर्स की S C, S T, O B C, P W D, transgender, females of all categories को भी फाइव इयर्स की Relaxation दी गई है। जिन्होंने एलएलएम डिग्री की है दोस्तों, एलएलबी करने के बाद एलएलएम की है, उनके लिए तीन साल की छूट है। और जो आर्म्ड फोर्सेस में काम करके आए हैं और अब UGC-NET क्लियर करना चाहते हैं, उनके लिए पाँच साल की छूट दी गई है। तो दोस्तों आशा है आपको ये पसंद आया होगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए Shreeja Educators को। इम्पोर्टेंट जो डेट्स हैं दोस्तों, इसकी जो आपका नोटिफिकेशन निकला था वो मार्च में निकला था और उसके बाद जो है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए इसके आपकी डेट दी गई थी अप्रैल तक, लेकिन कोविड की वजह से इसे बढ़ाकर जो है तीस जून कर दिया गया है। और अब इसकी डेट कब आएगी ये नहीं पता, एग्ज़ाम कब होगा और कब जो है इसको जो है आपका रिज़ल्ट आएगा ये भी अभी डिक्लेयर नहीं हुआ है। आशा है आपको ये पसंद आया होगा, आप इसे कीजिए आपके अच्छे भविष्य के लिए। Thank you very much, have a great success, bye bye. Like, share and subscribe. Shri.